दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल AB TECH में। आज है 4 मार्च 2024 और जान लेते हैं आज की महत्वपूर्ण खबरें जो आज के प्रमुख समाचार पत्रों पर छाई हुई हैं और आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखिए अपडेट है कि यूपीपीएससी के परीक्षा नियंत्रक हटाए गए। आर ओ ए आर ओ प्रारंभिक परीक्षा में गड़बड़ियाँ सामने आने पर कार्रवाई, एक दो दिन में नई तैनाती संभव। आप लोग जानते हैं कि आर ओ ए आर ओ परीक्षा रद्द कर दी गई है परसों और उसी कड़ी के बाद कल ये परीक्षा नियंत्रक भी हटा दिए गए हैं। यहाँ पर देखिए दिया गया कि प्रदेश सरकार ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के परीक्षा नियंत्रक अजय कुमार तिवारी को हटा करके राजस्व परिषद भेज दिया है। आर ओ ए आर ओ प्रारंभिक परीक्षा में गड़बड़ियाँ सामने आने पर उन्हें हटाया गया है। 11 फरवरी को आयोजित इस परीक्षा में कुछ प्रश्नों के सोशल मीडिया पर वायरल होने की शिकायतें प्राप्त हुई थी, जिसके संबंध में शासन ने आम लोगों से साक्ष्य मांगे थे, जिसमें गड़बड़ी मिली। परीक्षा की स्वच्छता के लिए मुख्यमंत्री ने दोनों सत्रों में आयोजित परीक्षाओं को रद्द करने के निर्देश के साथ ही प्रकरण की जांच एसटीएफ को सौंप दी है। शासन ने अभी यूपीपीएससी में किसी नए परीक्षा नियंत्रक की तैनाती नहीं की है। उच्च पदस्थ सूत्रों के मुताबिक एक दो दिन में ये तैनाती कर दी जाएगी। जांच में ये पता लगाया जाएगा कि गड़बड़ी किस स्तर से हुई है। जो भी दोषी होंगे उन्हें बख्शा नहीं जाएगा, उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई होगी। तो आपको बता दें, 5 साल में तीसरे परीक्षा नियंत्रक पर ये गाज गिरी है। इससे पहले भी कई परीक्षा नियंत्रक यहाँ पर हटाए गए हैं। उसी के बारे में यहाँ पर दिया भी गया है। देखिए कि इससे पूर्व एपीएस भर्ती परीक्षा 2010 में हुई धांधली पर सीबीआई ने पूर्व परीक्षा नियंत्रक के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया था और एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती 2018 में PAPER LEAK मामले में तत्कालीन परीक्षा नियंत्रक एसटीएफ ने गिरफ्तार करके भेज, जेल भेज दिया था। तो एपीएस भर्ती में गड़बड़ी का मामला बाकी दोनों परीक्षाओं से अलग था। इस बार आरओ एआरओ परीक्षा 2023 में PAPER LEAK विवाद में परीक्षा नियंत्रक अजय कुमार तिवारी पर गाज गिरी है। जून 2022 में आयोग के परीक्षा नियंत्रक के पद पर शासन ने इनको नियुक्त किया था। यहाँ आने से पहले वो मुजफ्फरनगर में अपर जिलाधिकारी वित्त एवं राजस्व के पद पर तैनात थे। यहाँ पर देखिए बताया गया है कि 2019 में एलटी ग्रेड भर्ती मामले को लेकर तत्कालीन परीक्षा नियंत्रक अंजू कटियार इनको गिरफ्तार किया गया था। ठीक है, इसके बाद आप लोग देखे होंगे कि अगस्त 2021 में पूर्व परीक्षा नियंत्रक प्रभुनाथ के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया गया था।
और अब ये देखिए तीसरे हैं Ajay Kumar Tiwari R O A R O मामले को लेकर के। यहाँ पर देखिए बताया गया कि R O A R O पुनर्परीक्षा अब चुनाव के बाद ही होने के आसार। प्रश्न पत्रों की सुरक्षा के लिए केंद्र निर्धारण की प्रक्रिया में हो सकता है बदलाव। तो शासन ने ये जो भर्ती परीक्षा छः महीने के अंदर कराने के निर्देश दिए, लेकिन बीच में चुनाव है तो चुनाव के बीच में कोई पॉसिबिलिटी ही नहीं है, चुनाव के बाद ही ये परीक्षा कराई जाएंगी। अब इसी के साथ ही एक बड़ी चुनौती है आयोग के सामने पीसीएस परीक्षा। आप लोग जानते होंगे पीसीएस की प्रारंभिक परीक्षा 17 मार्च को प्रस्तावित है और पीसीएस में 220 पद इस बार हैं। 220 पदों के सापेक्ष में पाँच लाख चौहत्तर हज़ार तीन सौ पाँच सौ अड़तीस अभ्यर्थियों ने यहाँ पर आवेदन किया है। दो पालियों में पीसीएस की परीक्षा है। अब आयोग के सामने बड़ी चुनौती है। कुछ अभ्यर्थी कह रहे हैं कि परीक्षा पोस्टपोन्ड हो सकती है, लेकिन अभी आयोग की तरफ से ऐसी कोई भी सूचना नहीं दी गई है। यहाँ पर देखिए दिया गया कि पीसीएस प्री सत्रह को इस हफ्ते जारी होंगे प्रवेश पत्र। PAPER LEAK के खिलाफ प्रतियोगियों के आंदोलन के बाद शनिवार को समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा रद्द कर दी गई। इसके पहले PAPER LEAK के कारण ही उत्तर प्रदेश सिपाही भर्ती भी रद्द की जा चुकी है। सत्रह मार्च को होने वाली पीसीएस परीक्षा सुचारुपूर्ण कराना लोक सेवा आयोग के लिए चुनौती है। इस हफ्ते परीक्षा का प्रवेश पत्र जारी कर दिया जाएगा। और यहाँ पर अब इसके बारे में दिया कि आयोग का पूरा प्रयास है कि भर्ती नौ महीने में पूरी हो जाए। फिलहाल देखते हैं क्या होता है। देखिए यहाँ पर योगी जी का कहना है कि युवाओं के भविष्य से खिलवाड़ करने वाले जेल में सड़ेंगे। कहा बाप दादा की संपत्ति भी जब्त करेगी सरकार। तो ये स्टेटमेंट यहाँ पर आ रहे हैं, जो भी इन सब मामलों में लिप्त हैं PAPER LEAK मामले में, उन पर कड़ी कार्रवाई का आश्वासन लगातार दिया जा रहा है। यहाँ पर देखिए अपडेट है कि PAPER LEAK में टीईटी से पीसीएस परीक्षा तक हो चुकी है निरस्त है। PAPER LEAK के कारण पहले भी कई बड़ी परीक्षाएं निरस्त हो चुकी हैं। 28 नवंबर 2021 को आयोजित उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा निरस्त करनी पड़ी थी। 29 मार्च 2015 को लखनऊ के आलमबाग स्थित एक परीक्षा केंद्र से पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2015 का पेपर आउट हो गया था। पहले तो आयोग ने पेपर आउट होने से इनकार कर दिया, लेकिन बाद में शासन स्तर से दबाव के बाद इसकी परीक्षा निरस्त करनी पड़ी थी। तो लगातार बहुत सारी परीक्षाएं हर साल लीक होती हैं। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में कर्मचारी भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। जो भी इच्छुक साथी हैं यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। देखिए बताया गया कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय में कर्मचारियों की कमी जल्द दूर हो जाएगी। ग्रुप सी के तहत 25 प्रकार के 313 पदों पर और ग्रुप ए के 18, ग्रुप बी के 16 पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया, यानी कुल तीन सौ सैंतालीस पदों पर भर्ती होनी है। एक मार्च से लेकर के जो है इसमें आप आवेदन कर सकते हैं। अंतिम डेट एक अप्रैल तय की गई है।
सामान्य O B C W S के लिए पंद्रह सौ रुपये फीस लगेगी और सौ रुपये फैसिलिटेशन चार्ज लगेगा, यानी सोलह सौ रुपये कुल मिलाकर के फीस है। वहीं एस सी एस टी अभ्यर्थियों के लिए सात सौ रुपये फीस और सौ रुपये फैसिलिटेशन चार्ज है। तो जो भी अभ्यर्थी इच्छुक हैं वो यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं, बढ़िया VACANCY है। यहाँ पर देखिए बताया गया कि जिले के इक्कीस ऐडेड कालेजों में अट्ठानवे शिक्षक सरप्लस। ये प्रयागराज की अपडेट है। लिखा है कि संगम नगरी के 150 से अधिक सहायता प्राप्त बालक माध्यमिक विद्यालयों में इक्कीस आवश्यकता से अधिक शिक्षक कार्यरत हैं। खास बात यह है कि जिन स्कूलों में शिक्षक सरप्लस हैं उनमें अधिकांश शहरी क्षेत्र में हैं। माध्यमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर महेंद्र के निर्देशन पर छात्र संख्या के अनुपात में गणना की गई तो इक्कीस स्कूलों में सरप्लस शिक्षक मिले। अब इन्हें दूसरे स्कूल में समायोजित करने के लिए जिला विद्या निरीक्षक पी एन सिंह की ओर से रिपोर्ट शिक्षा निदेशालय को भेज दी गई है। रिपोर्ट के मुताबिक के पी जायसवाल इंटर कॉलेज में सर्वाधिक तेरह शिक्षक सरप्लस हैं। इलाहाबाद इंटर कॉलेज में बारह शिक्षक आवश्यकता से अधिक हैं। यमुना पार्क के लाला राम अग्रवाल इंटर कॉलेज सिरसा में दस शिक्षक सरप्लस चिन्हित किए गए हैं। सी ए वी में आठ, सरस्वती देवी परमहंस राय इंटर कॉलेज में छः, गांधी इंटर कॉलेज पटेल नगर, ईश्वर शरण इंटर कॉलेज, मदन मोहन मालवीय इंटर कॉलेज करछना में पाँच पाँच शिक्षक सरप्लस हैं। तो कुल मिलाकर के ज़्यादातर जो शहरी विद्यालय हैं वहाँ पर यही है कि छात्र संख्या काफ़ी कम हो गई है, ऐसे में शिक्षक वहाँ पर सरप्लस किए गए हैं, हो गए हैं। तो अब ये जो शिक्षक हैं एक विद्यालय से दूसरे विद्यालय भेजे जाएंगे जहाँ पर शिक्षकों की कमी है। तो यही हाल सभी ज़िलों का है। सभी ज़िलों में सरकार सरप्लस शिक्षक बता रही है, क्योंकि सरकार ये कह रही है कि अब जितने बच्चे होंगे हम उसी के अनुसार टीचर डिसाइड करेंगे। आपके विद्यालय में पद कितने सृजित हैं उससे कोई लेना देना नहीं है। छात्र संख्या ही एक आधार होगी शिक्षकों की वहाँ पर रहने के लिए। तो उम्मीद करूँगा वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।